भारत में कोरोना वायरस के टीकाकरण की प्रक्रिया 16 जनवरी से शुरू होने वाली है। कोरोना वैक्सीन को लेकर देश में मतभेद देखने को मिल रहे हैं। आमजन के अंदर ये शंका बनी हुई है कि आखिर कोरोना वैक्सीन का शरीर पर कैसा प्रभाव पड़ेगा। तो चलिए इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताएंगे कि कोरोना वैक्सीन का शरीर पर प्रभाव कैसे पता चलेगा। खबर में आगे बढ़ने से पहले आप Nav Samachar को सब्सक्राइब कर लें। कोरोना वायरस के खिलाफ जंग में वैक्सीन आने के बाद इसके प्रभाव का तुरंत पता चल सकेगा। अमेरिका में शोधकर्ताओं ने ऐसा तरीका खोज निकाला है जिससे कुछ ही पलों में पता चल जाएगा कि वैक्सीन का शरीर पर कितना असर हुआ है। साथ ही यह भी पता लग जाएगा कि कोरोना से लड़ने के लिए हमारे शरीर में कितनी एंटीबॉडी बनी है। ACS central science journal में प्रकाशित शोध के मुताबिक अमेरिकी शोधकर्ताओं ने नैनो पार्टिकल वैक्सीन ईजाद की है, जो एक खुराक लेने के बाद ही वायरस खत्म करने वाली एंटीबॉडी पैदा करती है। नया नैनो मटेरियल आधारित बायोसेंसिंग प्लेटफॉर्म कुछ ही पलों में बता सकता है कि शरीर में एंटीबॉडी बनी है या नहीं। वैज्ञानिकों का दावा है कि इससे नई वैक्सीन के प्रभाव का सटीक अंदाजा लगाने में मदद मिलेगी। स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी के पीटर किम के नेतृत्व वाली टीम के अनुसार कोरोना वैक्सीन का पहला लक्ष्य स्पाइक प्रोटीन है, जिसके जरिए वायरस शरीर में प्रवेश करता है। अब तक जिन टीकों को दुनिया में मंजूरी दी गई है वे mRNA आधारित हैं। यह वैक्सीन इंसानों की कोशिकाओं में अस्थायी तौर पर स्पाइक प्रोटीन बनाती है। इसके जरिए शरीर में एंटीबॉडी बननी शुरू होती है। शोध दल में शामिल कार्नेगी मेलन यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर भारतवंशी राहुल पनात ने बताया कि हमने नैनो पार्टिकल 3D printing जैसी नई तकनीक का इस्तेमाल कर डिवाइस बनाई है, जो कोरोना एंटीबॉडी की तत्काल पहचान करती है। यह डिवाइस खून में वायरस की दो एंटीबॉडी, स्पाइक S1 protein और रिसेप्टर बाइंडिंग डोमेन की मौजूदगी का पता लगाती है। अध्ययन दल के अनुसार चूहों पर इस तकनीक का अध्ययन सफल रहा है। टीके की एक खुराक देने पर उनमें दुगनी ज्यादा एंटीबॉडी बनी है। 21 दिन बाद दूसरा डोज देने पर एंटीबॉडी की संख्या और बढ़ गई है। इन नतीजों को अभी इंसानों पर होने वाले प्रशिक्षण में साबित होना है। हालांकि Nav Samachar इस अध्ययन की पुष्टि नहीं करता है। ऐसे ही तमाम लेटेस्ट अपडेट के लिए सब्सक्राइब करें Nav Samachar. धन्यवाद।